गेहूँ के आटे की खारी मैंने दिवाली पे बनाई थी, बहुत ही अच्छी बनी थी, क्रिस्पी बनी थी, मार्केट से भी अच्छी बनी थी, सबको बहुत बहुत पसंद आई। इसे बनाने के लिए आप लीजिए दो कप गेहूँ का आटा और इसमें डाल दीजिए हाफ़ टेबल स्पून के करीब अजवाइन और इसमें डालिए सॉल्ट टू टेस्ट और इसमें डालिए करीब करीब two tablespoon oil. Oil refined oil ले लीजिए या फिर शुद्ध तेल भी डाल सकते हैं। मिक्स कर लेने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गूँथिए। ज़रूरी नहीं है कि पानी गर्म हो, रूम टेम्परेचर पे है काफ़ी। नॉर्मल पीने के पानी से ये आटा गूँथ सकते हैं। आटा गूँथते समय ध्यान रखिए, हल्के हाथों से गूँथना है, लेकिन थोड़ा हार्ड गूँथना है। रेगुलर डो से थोड़ा हार्ड होना चाहिए तो बहुत अच्छा बनेगा। तो देखिए मैंने आटा गूँथ लिया है और बहुत दबा दबा के नहीं गूँथना है। बस अब इस आटे को फोर पार्ट में आप डिवाइड कर लीजिए और इसको रोल करेंगे। जैसे रेगुलरली रोटी बनाते हैं तो कैसे हम गुथे हुए आटे को थोड़ी देर रेस्ट पे रखते हैं, फिर उसके बाद उसको रोल करते हैं। यहाँ पर कुछ भी ऐसी ज़रूरत नहीं है। आटा गूँथने के बाद इसको इमीडिएटली रोल करेंगे। अभी देखिए ये बटर है, two to three tablespoon आप बटर ले लीजिए और उसमें डाल दीजिए टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और मिक्स कर लीजिए। इसको अप्लाई करेंगे हम, क्योंकि हम खारी बनाने वाले हैं तो खारी थोड़ी क्रिस्पी हो और लेयर्स उसके सेपरेट हो जाए उसके लिए। तो अभी देखिए बड़ी सी एक रोटी बेल लेनी है, बीच बीच में सूखा आटा लगा लीजिए, इससे बड़ी रोटी आप बेल सकेंगे। तो ऐसे ही हमने चार पेड़े बनाए हैं, तो चार रोटियां बेल लेनी है। बेल लेने के बाद जो हमने मक्खन में ये जो डाला है कॉर्नफ्लावर, उसका मिक्सचर इस पे अप्लाई करेंगे। तो अभी पूरी रोटियां बेल लेनी है एक बार, थोड़ी पतली ही बेलनी है, बहुत मोटी भी नहीं बेलनी है और बहुत पतली भी नहीं बेलनी है, मीडियम। जस्ट एक ब्रश से या फिर हाथ से ही डायरेक्ट आप ये जो बटर और कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर है ना, वो अप्लाई कर लेना है। इसको फ्राई करने में टाइम लगता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा ही बनाया था। तो देखिए उसके ऊपर रख के दूसरी रोटी रख लेनी है और ऐसे बटर अप्लाई करना है, बटर और कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर। फिर ऐसे पूरी लेयर तैयार हो जाएगी। ऐसे करने से ना जब हम फ्राई करेंगे तो उसकी लेयर सेपरेट हो जाएगी। रोल करके जब हम खारी बनाएंगे तो बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। यदि आप इस टाइप से खारी बनाते हैं ना तो ऑयली भी नहीं लगती है। अभी देखिए इसको जस्ट मैं ऐसे फोल्ड कर रही हूँ इस तरीके से आप फोल्ड करके बस रख लीजिए एयर टाइट कंटेनर में और फ्रिज में स्टोर कर लीजिए पंद्रह मिनट के लिए, ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद इसको हम रोल करेंगे। ठंडा हो गया, जस्ट तुरंत इसको रोल करना है। थोड़ा सूखा आटा लगाते हुए हमने फ्रिज में इसलिए रखा ताकि जो अंदर का जो बटर है वो थोड़ा ठंडा हो जाए, जम जाए। और जब हम फ्राई करेंगे तो बहुत अच्छे से फ्राई होगा, फूलेगा, हर एक लेयर सेपरेट हो जाएगी और बहुत क्रिस्पी लगेगा। बिल्कुल मार्केट वाली खारी होती है ना, बिल्कुल वैसे ही। मैंने इसको स्क्वायर शेप में फोल्ड करके रखा था तो वैसे ही रोल कर लिया। आप चाहें तो राउंड शेप में भी रोल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कटिंग इसकी जैसे रेगुलर खारी होती है, स्क्वायर शेप में कट कर लीजिए या फिर रेक्टेंगल शेप में कर लीजिए। मैं रेक्टेंगल शेप में इसको कट कर रही हूँ तो बिल्कुल जैसे खारी आती है ना छोटी वाली, वैसी ही लगेगी मार्केट वाली खारी। बहुत ही अच्छी लगती है और ये मैदे की नहीं है, गेहूँ के आटे की है। सबसे बड़ी बात यह है, हेल्दी भी रहेगी। वैसे तो देखिए खारी का जो आप देख रहे हैं प्रोसेस तो बहुत आसान लग रहा होगा, ये सब बनाना आसान है, लेकिन जब फ्राई करना है ना तो थोड़ा मुश्किल है। तो ऑयल हल्का सा ही गर्म है और मैंने डाल दिया और इसको बहुत तेज़ आंच पे फ्राई भी नहीं करना है। देखिए अभी जस्ट मैं डाल रही हूँ तो तेल तो धीरे धीरे गर्म होता चला जाएगा। तो मीडियम हीट पे, मीडियम टू लो हीट पे इसको फ्राई करेंगे तो खारी बहुत अच्छी बनेगी। बस बीच बीच में इसको फ्लिप करते जाना है, टाइम लेना है, तभी ये खारी अच्छी बनेगी। यदि आप मीडियम टू हाई या फिर हाई हीट पे इसको फ्राई करेंगे तो इसका रंग ही बदल जाएगा और अंदर की लेयर प्रॉपर फ्राई नहीं होती है। इसलिए मीडियम या मीडियम टू लो हीट पे इसको फ्राई करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और इवन नेक्स्ट बैच पे भी इसको लो हीट पे रख लेना है, उसके बाद ही डालना है खारी को फ्राई करने के लिए। फिर उसके बाद थोड़ी सी आंच बढ़ा दीजिए। बिल्कुल भी हाई हीट पे बिल्कुल फ्राई ही नहीं करना है। यदि आप हाई हीट पे फ्राई करेंगे तो ख़राब हो जाएगी खारी, एकदम हार्ड बनेगी, आपको वो स्वाद ही नहीं आएगा मार्केट वाला। इसलिए मीडियम या मीडियम टू लो हीट पे इसको फ्राई करना है। बेटर है कि आप इसको मीडियम टू लो हीट पे फ्राई करें। थोड़ा टाइम तो लगता है लेकिन बनती बहुत अच्छी है, बिल्कुल क्रिस्पी बनेगी। अभी देखिए मैं नेक्स्ट बैच भी डाल रही हूँ। इस वक्त मैंने आंच धीमी कर ली है और इसके बाद देखिए जब हम नेक्स्ट बैच के लिए इसको फ्राई करते हैं तो तेल ऑलरेडी गर्म होता है, तो उस वक्त आंच धीमी कर लेना ही बेटर है। तो खारी बहुत अच्छी बनेगी, हर बैच की खारी आपकी बहुत अच्छी बनेगी। और इसको धीरे धीरे फ्राई करना है तो इसका रंग ना बहुत अच्छा आएगा, गोल्डन कलर बहुत अच्छा आएगा, बिल्कुल जलेगा नहीं, बहुत अच्छी बनेगी।
पेशेंस रखना पड़ेगा आपको यदि खारी अच्छी वाली खानी है तो। मैंने बहुत जगह की खारी ट्राई की, जामनगर में अच्छी खारी मिल भी नहीं रही थी, तो मैंने सोचा चलो बना लेते, मन कर रहा था खाने का, तो घर पे ही बना लिया मैंने ऐसे सिंपल तरीके से। सबको बहुत पसंद आई। चाय के साथ हमने खारी खाई, बहुत मज़ेदार थी। आप देखिए सचमुच बहुत क्रिस्पी बनी है। हमने बनाया और तुरंत खाया।
थोड़ा सा बचा था तो मैंने उसको एयर टाइट कंटेनर में रख दिया था और थ्री फोर डेज़ के बाद हम खाए तो बिल्कुल वैसे ही क्रिस्पी और टेस्टी था।
बहुत लंबे टाइम तक मैंने नहीं स्टोर किया क्योंकि मैंने थोड़ी क्वांटिटी में बनाया था। वैसे जब भी आप गेहूँ के आटे की खारी बना के खाना चाहते हैं तो ताज़ा बनाइए, और यदि थोड़ा स्टोर करना चाहते हैं तो वन वीक के लिए स्टोर कर लीजिए, अच्छा रहेगा, क्रिस्पी रहेगा, स्वाद बना रहेगा।